नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, थायराइड का सबसे आसान अचूक उपाय जो सिर्फ 15 दिनों में अद्भुत परिणाम देगा, जरूर इसे अपनाइए। तितली के आकार की थायराइड ग्रंथि गले में पाई जाती है। यह ऊर्जा और पाचन की मुख्य ग्रंथि है। यह मास्टर लीवर है। थायराइड ग्रंथि की समस्या से ग्रस्त लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। खान पान में अनियमितता के कारण यह समस्या होती है। थायराइड ग्रंथि तितली के आकार की होती है जो गले में पाई जाती है। यह ग्रंथि ऊर्जा और पाचन की मुख्य ग्रंथि है। ऐसे जीन्स का स्राव करती है जिससे कोशिकाएं अपना कार्य ठीक प्रकार से करती हैं। इस ग्रंथि के सही तरीके से कार्य न कर पाने के कारण कई तरह की समस्याएं होती हैं। अखरोट इस बीमारी के उपचार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इस हमारे वॉइस ओवर में इसी बारे में हम सभी थायराइड इन्फेक्शन और इसके उपचार के लिए अखरोट के सेवन के बारे में विस्तार से जानेंगे। क्या है थायराइड की समस्या, आइए सबसे पहले ये जानते हैं। थायराइड को साइलेंट किलर माना जाता है क्योंकि इसके लक्षण व्यक्ति को धीरे-धीरे पता चलते हैं और जब इस बीमारी का निदान होता है तब तक देर हो चुकी होती है। इम्यून सिस्टम में गड़बड़ी से इसकी शुरुआत होती है, लेकिन ज़्यादातर चिकित्सक एंटीबॉडी टेस्ट नहीं करते हैं जिससे ऑटो इम्यूनिटी दिखाई देती है। थायराइड की समस्या दो प्रकार की होती है, हाइपोथायराइडिज्म और हाइपरथायराइडिज्म। थायराइड ग्रंथि से अधिक हार्मोन बनने लगे तो हाइपरथायराइडिज्म और कम बनने लगे तो हाइपोथायराइडिज्म होता है। थायराइड की समस्या होने पर थकान, आलस, कब्ज का होना, चिड़चिड़ापन, अत्यधिक ठंड लगना, भूलने की समस्या, वजन कम होना, तनाव और अवसाद जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। थायराइड हमारे शरीर की कार्य पद्धति में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शरीर में होने वाली मेटाबॉलिज्म क्रियाओं में थायराइड ग्रंथि से निकलने वाले थायराइडिक्सिन हार्मोन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मेटाबॉलिज्म क्रियाओं से ये निर्धारित होता है कि शरीर में बनी ऊर्जा को कब स्टोर किया जाए और कब कितना यूज किया जाए। इसीलिए शरीर में उपस्थित थायराइड ग्लैंड में किसी भी तरह की अनियमितता होने पर पूरे शरीर की कार्यप्रणाली प्रभावित होती है। इस ग्रंथि में अनियमितता होने पर सामान्यतः हाइपोथायराइडिज्म, हाइपरथायराइडिज्म, गांठें होना या कैंसर होने जैसी समस्याएं होती हैं। अगर आपके साथ भी थायराइड की ग्रंथि की अनियमितता से जुड़ी कोई समस्या हो तो हम आपको इसके बारे में उपचार बता रहे हैं, इस पे ध्यान दीजिए। थायराइड में अनियमितता के लक्षण जानिए। हार्मोनल बदलाव, महिलाओं को पीरियड्स के दौरान थायराइड की स्थिति में पेट में दर्द अधिक रहता है। वहीं हाइपरथायराइड में अनियमित पीरियड्स रहते हैं। थायराइड की स्थिति में गर्भ धारण करने में भी दिक्कत हो सकती है। मोटापा, हाइपोथायराइड की स्थिति में अक्सर तेजी से वजन बढ़ता है। इतना ही नहीं, शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर भी बढ़ जाता है। वहीं हाइपरथायराइड में कोलेस्ट्रॉल बहुत कम हो जाता है। थकान, अवसाद या घबराहट, अगर बिना अधिक मेहनत किए ही आपको थकान महसूस होने लगे या छोटी-छोटी बातों पर घबराहट होती है तो इसकी वजह थायराइड हो सकती है। मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द, हाइपोथायराइड यानी कि शरीर में टी एस एच अधिक और टी थ्री टी फोर कम होने पर मांसपेशियों में, जोड़ों में अक्सर दर्द रहता है। इसके अलावा गर्दन में सूजन, थायराइड बढ़ने पर गर्दन में सूजन की संभावना बढ़ जाती है। गर्दन में सूजन या भारीपन का एहसास हो तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। बालों और त्वचा की समस्याएं, जी हाँ, खासतौर पर हाइपोथायराइड की स्थिति में त्वचा में रूखापन, बालों का झड़ना, भौहों के बालों का झड़ना जैसी समस्याएं होती हैं, जबकि हाइपरथायराइड में बालों का तेजी से झड़ना और संवेदनशील त्वचा जैसे लक्षण दिखते हैं। पेट का खराब होना, लंबे समय तक कॉन्स्टिपेशन की समस्या हाइपोथायराइड में होती है, जबकि हाइपरथायराइड में डायरिया की दिक्कत बार-बार होती है। थायराइड के कारगर घरेलू उपायों के बारे में आप जान लीजिए। आंवला चूर्ण और शहद, आपको लग रहा होगा कि आंवला चूर्ण और शहद एक साथ साधारण सा नाम है, लेकिन आपको बता दूं कि मैंने अभी तक जितने भी थायराइड से ग्रसित रोगी देखे हैं उनको यह उपाय करने के बाद शत प्रतिशत परिणाम मिला है। इसका असर 15 दिनों में आपको महसूस होने लगेगा। आप सुबह उठते ही खाली पेट एक चम्मच शहद में 10 से 15 ग्राम शहद को मिक्स कर लें, उंगली से चाटें। यही प्रक्रिया रात को खाना खाने के दो घंटे बाद या सोते वक्त दोहराना है आपको। परिणाम आपके सामने होगा। बेहद आसान उपाय है, लेकिन अचूक और कारगर है। आप अपना अनुभव औषधि सेवन के कुछ दिन बाद जरूर शेयर करें। अश्वगंधा, अश्वगंधा सबसे चमत्कारी दवा के रूप में कार्य करता है। अश्वगंधा का सेवन करने से थायराइड की अनियमितता पर नियंत्रण होता है। अश्वगंधा के नियमित सेवन से शरीर में भरपूर ऊर्जा बनती रहती है, साथ ही कार्य क्षमता में भी वृद्धि होती है। समुद्री घास, समुद्री घास को भी थायराइड ग्रंथि को नियमित बनाने के लिए एक रामबाण दवा की तरह माना जाता है। समुद्री घास के सेवन से शरीर को मिनरल्स एवं आयोडीन मिलता है, इसीलिए समुद्री घास का सेवन इस बीमारी में लाभदायक है। इसके अलावा इससे मिलने वाले एंटीऑक्सीडेंट स्किन को जवान बनाए रखते हैं। नींबू की पत्तियां, नींबू की पत्तियों का सेवन थायराइड को नियमित करता है। दरअसल मुख्य रूप से इसका सेवन थायराइडिक्सिन के अत्यधिक मात्रा में बनने पर रोक लगाता है। इसकी पत्तियों की चाय बनाकर पीना भी इस बीमारी में रामबाण औषधि का कार्य करती है। ग्रीन ओट्स, थायराइड में ग्रीन ओट्स एक नेचुरल औषधि की तरह कार्य करता है। यह शरीर में हो रही थायरॉक्सिन की अधिकता एवं उसके कारण हो रही समस्याओं को मिटाता है। अखरोट। अखरोट में सेलेनियम नामक तत्व पाया जाता है जो थायराइड की समस्या के उपचार में फायदेमंद है। एक औंस अखरोट में पाँच माइक्रोग्राम सेलेनियम होता है। अखरोट के सेवन से थायराइड के कारण गले में होने वाली सूजन को भी काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। अखरोट का सबसे अधिक फायदा हाइपोथायराइडिज्म यानी कि थायराइड ग्रंथि का कम एक्टिव होना में कार्य करता है। सेलेनियम। थॉयराइड ग्रंथि में सेलेनियम उच्च सांद्रता में पाया जाता है। इसे थायराइड सुपर न्यूट्रिएंट भी कहा जाता है। यह थायराइड से संबंधित अधिकांश एंजाइम्स का एक प्रमुख घटक द्रव्य है। इसके सेवन से थायराइड ग्रंथि सही तरीके से काम करने लगता है। यह ऐसा आवश्यक सूक्ष्म तत्व है जिस पर शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता सहित प्रजनन इत्यादि अनेक क्षमताएं भी निर्भर करती हैं। यानी अगर शरीर में इस तत्व की कमी हो गई तो रोग प्रतिरोधक क्षमता भी कम हो जाती है। इसीलिए खाने में पर्याप्त मात्रा में सेलेनियम के सेवन की सलाह दी जाती है। अखरोट के अलावा सेलेनियम बादाम में भी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। थायराइड ग्रंथि की समस्या होने पर नमक का सेवन बढ़ा देना चाहिए। इसके अलावा स्वस्थ खान पान और नियमित रूप से व्यायाम को अपनी दिनचर्या में बनाए रखना चाहिए। थायराइड के लिए हरे पत्ते वाले धनिए की ताज़ा चटनी बनाकर एक बड़ा चम्मच एक गिलास पानी में घोलकर पिएं। रोजाना एकदम ठीक हो जाएगा आपका थायराइड। बस धनिया देसी हो, उसकी सुगंध अच्छी हो, ये ध्यान रखें। उज्जाई प्राणायाम। पद्मासन या सुखासन में बैठकर आंखें बंद कर लें, अपनी जिह्वा को तालू से सटा दें। अब कंठ से श्वास को इस प्रकार खींचें कि गले से ध्वनि एवं कंपन उत्पन्न होने लगे। इस प्राणायाम को 10 से बढ़ाकर 20 बार तक प्रतिदिन करें। प्राणायाम प्रातः नित्य कर्म से निवृत्त होकर खाली पेट करें। एक्यूप्रेशर चिकित्सा। एक्यूप्रेशर चिकित्सा के अनुसार थायराइड एवं पैराथायराइड के प्रतिबिंब केंद्र दोनों हाथों एवं पैरों के अंगूठे के बिल्कुल नीचे एवं अंगूठे की जड़ के नीचे ऊंचे उठे हुए भाग में स्थित हैं। थायराइड के अल्प स्राव की अवस्था में इन केंद्रों पर घड़ी की सुई की दिशा में अर्थात बाएं से दाएं प्रेशर दे तथा अतिस्राव की स्थिति में प्रेशर दाएं से बाएं घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में देना चाहिए। इसके साथ ही पीयूष ग्रंथि के भी प्रतिबिंब केंद्रों पर भी प्रेशर देना चाहिए। प्रत्येक केंद्र पर एक से तीन मिनट तक प्रतिदिन दो बार प्रेशर दें। पीयूष ग्रंथि के केंद्र पर पंपिंग मेथड यानी कि पंप की तरह दो तीन सेकंड के लिए दबाएं, फिर एक दो सेकंड के लिए ढीला छोड़ दें।
इस प्रेशर से आपको लाभ होने लगेगा, यानी कि आपका थायराइड कंट्रोल हो जाएगा। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।